जहानाबाद जिले के जिलापदादिकारी ने सूट बूर पहन कर धान की कटनी की इस कटनी को देखकर ग्रामिन बहुत ही खुश दिखे क्योंकि जिलापदादिकारी ने किसानों के फटल के बहतर कमना के साथ अपने हाथ से धान की कटनी कर धान के फटल की मौईना की जिलापदादिकारी रिची पांडे गुरुबार को घोसी थाना चत्र के मीरा विभागों में धान के क्रॉप कटिंग करने के लिए खेत में पहुंचे उनके साथ कई राकिक परखंड किर्सी पदादिकारी बिरेंदर सिंग भी मौझूद रहे डियम ने अपने हाथ से धान काट कर क्रॉप कटिंग का सुबारम किया डियम ने कहा कि उन्होंने किसानों से कहा कि आज किसानों को नई तकनीकी से खेती करने की अवस्ता है नई तकनीकी से अगर किसान खेती करेंगे तो कम लाज़त में अधिक मुनाफ़ा हो सकता है उन्होंने किसानों से अपील किया कि कोई भी किसान वीचोली या माध्यम से धान बेचने का काम नहीं करेंगे इसलिए सभी पंचैतों में पैक्स में धान की खरीदारी शुरू करत गई है इसलिए सभी किसान पैक्स में ही धान दे और उचित दाम प्राप्ट करें किसानों के लिए चलाय जा रहे योजना की जानकारी लिया और किसानों से पूछा कि क्या सरकारी अनुदान रासी से बीच उपलब्द हो रहा है की नहीं इस पर किसानों ने कहा कि सरकार दुआरा ओन लाइन कर अनुदानी जर पर बीच उपलब्द कराया जा रहा है धान करतने के बाद जदवी का फसल लगाया जाएगा आज लोगों को काम कम खात पर अधिक उपज करने की आवसकता है डियम ने कहा की कैसे अधिक उपज हो इस पर किसानों को ध्यान देना चाहिए उन्होंने किसानों से कहा कि किसी भी हाल में कोई अपने खेत में प्राली जलाने का काम नहीं करेंगे अगर ऐसा करते हुए कोई पकड़ेगे तो उन पर कडि से करी का रबाई की जाएगी ग्रॉप कटिंग के बाद एक हेक्टर में 64 कुइंटल धान की उपज बताया गिया है। उन्हों ने कहा कि सुखाल के बाद भी धान की अच्छी फसल जिले में हुई है। किसानों को प्या कहना चाहेंगे किसानों को यहीं कि जितने जो नई टक्लिके हैं और जग्यानिकों के ज़ूरा ज़ूरा बिये जा रहे हैं। किसानों को कुछ कटना यहां भी होती है। उसमें हम लोगों ने जितने भी इच्छुक किसान हैं। जो कृषी सबन्वयक हैं और जितने भी इच्छुक किसान हैं और जितने भी इच्छुक किसान हैं। हम लोगों चाहते हैं कि सब लोग अपना पंजीकृत हो जाएं। और जिसने भी ऐसे किसान हैं। उनको किसी भी इच्छुक को या खुले मार्केट में नहीं बेचना परे। और जो उशित मूल निधारिस किया गया सचार के द्वारा। हो गया खुले